Hello friends, knowledgeCenterComputer में आपका स्वागत है। और प्रोग्रामिंग के बारे में आजकल आपने बहुत बार सुना होगा कि सी लैंग्वेज, सी प्लस प्लस, बहुत सारी प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस हम प्रोग्रामर सीख रहे हैं। But as a initial programmer सात मिस्टेक्स वो बहुत बड़ी मिस्टेक्स है जो प्रोग्रामर्स इनिशियल लेवल पे करते हैं या उनको अवॉइड करते हैं। तो आज मैं आपको वो सात कौन-कौन सी मिस्टेक्स है जिनके, जिनको प्रोग्रामर इनिशियल लेवल पे अवॉइड करते हैं, तो अगर हम उनको अवॉइड नहीं, नहीं करें इनिशियल लेवल पे तो हम बहुत अच्छे प्रोग्रामर बन सकते हैं। तो स्टार्ट करते हैं कौन-कौन सी मिस्टेक्स हैं। तो यहाँ पे जो फर्स्ट मिस्टेक है वो है learning too many programming languages, frameworks and technology. ये सारे इनिशियल प्रोग्रामर्स करते हैं। सबसे पहले वो बहुत सारी लैंग्वेजेस सीखना चाहते हैं, बहुत सारी फ्रेमवर्क्स वो जब पढ़ते हैं, किसी का भी नाम सुनते हैं तो उसके बारे में इंफॉर्मेशन निकालना स्टार्ट कर देते हैं गूगल से। कौन-कौन सी टेक्नोलॉजीज नई है तो बच्चे पूछते हैं सर ब्रेन स्टॉर्मिंग क्या है, ब्लॉकचेन क्या है, आईओटी क्या होता है, मशीन लर्निंग क्या होता है। वो एक टेक्नोलॉजी पे वर्क नहीं करते, वो डिफरेंट टाइप्स की programming, different types of frameworks को उनको सीखने की कोशिश करते हैं। तो ये एक सामान्य गलतियों में से एक है। और प्रोग्रामर्स जो बिगिनर्स होते हैं उनको लगता है कि जावा, सी, सी प्लस प्लस, पाइथन और बहुत सारे फ्रेमवर्क, बहुत सारे टेक्नोलॉजी सीखने से उनका रिज्यूम स्ट्रॉन्ग होगा, उनकी एक इफेक्टिव होगा रिज्यूम में लिखा हुआ कि मैं ये, ये प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस जानता हूँ। बट रियली में वो ऐसा जो काम करते हैं वो एक बेवकूफ़ वाला काम करते हैं और इसको एक इंटेलिजेंस का साइन नहीं कह सकते, तो उनको हम इंटेलिजेंस में नहीं कैलकुलेट कर सकते हैं। अगर वो ऐसा कर रहे हैं तो वो एक बहुत बड़ी मिस्टेक कर रहे हैं, वो किसी एक पर्टिकुलर प्रोग्रामिंग लैंग्वेज के ऊपर कमांड नहीं कर रहे हैं। पंद्रह दिन उन्होंने, फॉर एग्जांपल, उन्होंने पंद्रह दिन जावा सीखी और उसके बाद उन्हें थोड़ा सा लगा कि जावा इस थोड़ी सी कठिन है या और कोई रीजन हो सकता है, और उन्होंने जावा स्विच करके दूसरी पाइथन प्रोग्रामिंग सीखना चालू कर दिया। ऐसे बहुत सारे रीजंस हो सकते हैं जिनकी वजह से वो एक लैंग्वेज से दूसरी लैंग्वेज में स्विच होते रहते हैं। कई भाषाओं का ज्ञान होना बहुत अच्छी बात है। एज ए प्रोग्रामर आपको बहुत सारी प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस अगर आती है तो बहुत अच्छी बात है, पर हम आपको एक एडवाइस दें, शुरुआती लेवल के ऊपर आपको एक ही प्रोग्रामिंग लैंग्वेज के ऊपर फोकस करना चाहिए और उसके अंदर एक्सपीरियंस जब आपको हो जाए तब आप दूसरी प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस के ऊपर स्विच करना चाहिए और स्विच करना फिर आसान होता है। अगर आप ये गलती करते हैं तो आपको एक बार रियलाइज होगा जब आप वन से टू इयर्स का एक्सपीरियंस अब आप ले लेंगे, तब आपको रियलाइज होगा कि आप किसी भी भाषा के अंदर, किसी भी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज के अंदर अभी भी एक्सपर्ट नहीं है। आप एज ए Beginner ही वर्क कर रहे हैं, एज ए इनिशियल लेवल पे ही आप उन लैंग्वेजेस को, उन टेक्नोलॉजीज को सीख रहे हैं। तो ये चीज़ें आपको आज से एज ए इनिशियल प्रोग्रामर्स के बाद में एक दो साल आप जब आप स्पेंड कर देंगे तब भी, भी आपको यही रियलाइज होगा कि आप एज ए Beginner उस प्रोग्रामिंग लैंग्वेज से वर्क कर रहे हैं। तो don't do this. Second जो टॉपिक है comparison, self doubt and fear. ये बहुत बड़ा फैक्टर है प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस में इनिशियल प्रोग्रामर्स के लिए कि वो हर समय दूसरों से अपने आप को तुलना करते रहते हैं, और वो जब तुलना करते हैं तो वो किससे करते हैं, जो एक्सपीरियंस प्रोग्रामर है, जिनको टू थ्री फोर ईयर का एक्सपीरियंस होता है, वो उनसे कंपेयर करते हैं खुद को। अच्छे प्रोग्रामर को देखकर वो सोचते हैं कि वो तो बहुत जल्दी कोड कर लेते हैं, वो प्रॉब्लम को बहुत ही जल्दी सॉल्व कर लेते हैं। तो वो अगर ऐसा करते हैं तो I think it is not good sign for them. तो if you are interesting in programming, solving, learning in completing, then आप अगर इनिशियल लेवल पे आप उनको कर रहे हैं और धीरे धीरे सीख रहे हैं तो हमें लगता है, मुझे लगता है कि आप स्लो लर्निंग बहुत ज़्यादा इफेक्टिव होती है। शुरुआत में हमेशा आपको एक क्वेश्चन आपके दिमाग में रहेगा कि मेरे पास सही तरह का माइंड नहीं है, मैं उस पर्सन के कंपेयर में बहुत स्लो काम करता हूँ, और कई बार तो ऐसा होता है कि खुद के ऊपर डाउट भी होता है कि क्या मैं प्रोग्रामिंग कर भी पाऊंगा या नहीं कर पाऊंगा। अगर आप ऐसा कर रहे हैं तो आप ऐसा नहीं करें, आप स्लो लर्निंग में हैं, आप धीरे-धीरे उन चीज़ों को सीखते रहें। और हाँ, आप अपने आप की खुद की कमियों को खुद पहचानें कि मुझे कहाँ प्रॉब्लम आती है, उन प्रॉब्लम्स को सुधार करें, इम्प्रूवमेंट करें उन प्रॉब्लम्स के अंदर, अपनी ताकत को पहचानें, अपने जो पॉजिटिव पॉइंट्स हैं उनको पहचानें, और हो सके तो ऑनलाइन ट्यूटोरियल्स की मदद से उन चीज़ों को जो आपकी कमियां हैं आपके अंदर, जो आपने सेल्फ डिटेक्ट की है या आप किसी के अंडर में सीख रहे हैं तो आप उनसे पूछिए कि मुझे कहाँ वर्क करना चाहिए और उन सब चीज़ों को आपको इम्प्रूवमेंट करना चाहिए। थर्ड जो पॉइंट है वो है writing messy code and ignoring code quality. ये जो इनिशियल प्रोग्रामर्स करते हैं कि एक एक्सपीरियंस प्रोग्रामर आसानी से आपके कोड को देख के पता लगा सकता है कि आप इनिशियल प्रोग्रामर है या नहीं, एक्सपीरियंस प्रोग्रामर है। कैसे? आपके writing type, writing way of your programming code, आपका कोड का इंडेंटेशन, आपने जो वाइट स्पेस यूज किया है वो, आपने जो वेरिएबल्स के नाम लिखे हैं वो, जो आपने फंक्शंस के नाम लिखे हैं वो, केस सेंसिटिव केसेस देखे हैं, कैपिटल लेटर में आपने कोई काम किया है या स्मॉल लेटर में लिखा है, ये सब चीज़ें देखकर आपको आसानी से पता लग सकता है कि आप इनिशियल प्रोग्रामर हैं या एक्सपीरियंस प्रोग्रामर हैं। तो जब भी आप कोड लिखें तो इंडेंटेशन का फॉलो करें, इंडेंटेशन के रूल्स को पढ़ें। सेकंड, आप उनके जो वाइट स्पेसेस है उनको पढ़ें, वेरिएबल का नेम लिखने को एक रिलेवेंट नाम लिखें। फॉर एग्जांपल बच्चे लिखते हैं इंटीजर ए, ए को इस रिप्लेस करें one two three four like that, जो वेरिएबल रिलेवेंट है। जैसे अगर मान लीजिएगा आप एरिया ऑफ सर्किल निकाल रहे हैं तो वह आर नहीं यूज करें, वह आर की जगह रेडियस यूज करें वेरिएबल के नेम के अंदर। प्रोग्रामिंग ये नहीं होती कि आपने कोड लिखा और आपका काम हो गया, आपने कोड लिखा और आपके थ्रू वो प्रोग्राम कोड वर्क कर रहा है तो वो ही प्रोग्राम नहीं है। प्रोग्राम क्लीन होना चाहिए, रीडेबल फॉर्मेट में होना चाहिए और मेंटेनेबल होना चाहिए। सो, आपको वेल स्ट्रक्चर्ड प्रोग्रामिंग को फॉलो करना चाहिए। फोर्थ जो पॉइंट है, writing code without plan. Mostly 90% students initial level के ऊपर, 90% प्रोग्रामर्स इनिशियल लेवल पे ये काम करते हैं। जैसे ही आपको प्रोग्राम मिला वो डायरेक्टली प्रोग्रामिंग कोड लिखना स्टार्ट कर देता है और वो एक शॉर्टकट वे है जो आप डायरेक्टली प्रोग्राम लिख रहे हैं। वो thinking, research, planning directly coding पे आते हैं। जो इनिशियल स्टेप्स हैं जिनको मैंने डिस्कस किया, थिंकिंग, सोचना उसके बारे में, उसके बारे में रिसर्च करना, उसके बारे में प्लानिंग करना, ये सारी स्टेजेस को वो इग्नोर कर देते हैं और डायरेक्टली कोड लिखना स्टार्ट कर देते हैं। डोंट अंडरस्टैंड प्रॉब्लम, जब तक आपको प्रॉब्लम ही समझ में नहीं आएगा तो आप उसके रिगार्डिंग इनपुट आउटपुट, उसके रिक्वायरमेंट्स, उसके लिमिटेशंस ये नहीं पता कर सकते। तो कोड लिखना डायरेक्टली बंद करें। और अच्छे प्रोग्रामर्स वो होते हैं जो टेन परसेंट कोडिंग पे ध्यान देते हैं और नाइन्टी परसेंट लोग प्लानिंग, रिसर्च एंड डिस्कशन पे ध्यान देते हैं, तो वो प्रोग्राम ज़्यादा सक्सेसफुल होता है। आपको क्या करना चाहिए, आगे कोई भी प्रॉब्लम है उसको ब्रेक करना चाहिए, थिंक करना, उसके बारे में सोचना चाहिए और हो सके तो नोट डाउन करना चाहिए उसके स्टेप्स को भी।
उसकी डिज़ाइन प्रिपेयर करना चाहिए और उसके लिए रफ वर्क भी करना चाहिए और जहाँ तक हो सके उसके बारे में सर्च करें और फिर उसका प्रोग्राम का कोड लिखना स्टार्ट करें। फिफ्थ जो पॉइंट है thinking you know it all, ये बहुत बार प्रोग्रामर्स के साथ होता है। इनिशियल प्रोग्रामर्स में क्या होता है, फॉर एग्जांपल आपको एक प्रॉब्लम दी, आपने वो प्रॉब्लम सोल्व कर दी, तो आपको लगने लगेगा कि मुझे प्रोग्रामिंग आने लग गई है, अब तो मैं प्रोग्रामर बन गया हूँ, अब तो मैं प्रोग्रामर ही बन गया हूँ, मेरे जैसा कोई प्रोग्राम नहीं लिख सकता। तो thinking you know it all, ये आप अगर ऐसा सोचते हैं तो आप बहुत बड़ी गलती कर रहे हैं, बिकॉज प्रोग्रामिंग एक ऐसा स्कोप है जहाँ लर्निंग की कोई लिमिट नहीं है। आप जितना सीखेंगे उतना ही अपने आप को डेवलप कर पाएंगे। तो thinking you know it it all, अगर आप ऐसा कर रहे हैं तो आप प्रोग्रामिंग नहीं सीख सकते हैं। तो आप अपने प्रोग्राम्स को इम्प्रूवमेंट करिएगा, जो आपने कोड लिखा है उसको अपने सीनियर के कोड से मैच करवाइएगा, उस कोड को में बहुत सारे इम्प्रूवमेंट की रिक्वायरमेंट होती है। तो आप उसको ऐसा नहीं समझे एक प्रोग्राम सोल्व कर सकते हैं। कई बार ऐसा होता है कि एक प्रोग्राम सोल्व कर लिया क्योंकि वो आपने पहले बनाया हुआ था या आपने कहीं ना कहीं उसको देखा हुआ था, पर अगर नई प्रॉब्लम आपको सोल्व करने के लिए दे देते तो आप वहां आके अटक जाते हैं। तो ऐसा ना करें, हर बार सीखने की always you should behave like a new student और स्टूडेंट की तरह लर्निंग प्रोसेस में हमेशा रहें। सिक्स जो पॉइंट है, नो बैकअप फॉर वर्क। बहुत सारे प्रो, प्रोग्रामर्स ये इनिशियली लेवल पे मिस्टेक करते हैं कि वो अपने प्रोग्राम्स का, अपने कोड्स का, अपने सॉफ्टवेयर्स का, अपने प्रोजेक्ट्स का बैकअप नहीं लेते हैं। बहुत सारे प्लेटफॉर्म अवेलेबल है, गिटहब है, क्लाउड है, वहाँ पे अपने कोड्स को बैकअप में रखें और जब भी फ्यूचर रेफरेंस हो, फ्यूचर रिक्वायरमेंट हो तो आप यूज़ कर सकें, क्योंकि आपका हार्ड डिस्क क्रैश कभी भी हो सकता है, आपके लैपटॉप में कुछ प्रॉब्लम हो सकती है, कुछ ऐसी प्रॉब्लम्स हो, हो सकती है जिसकी वजह से आपका डेटा चोरी हो सकता है। तो आप उन प्रोजेक्ट्स का बैकअप लेना नहीं भूलें। और लास्ट जो पॉइंट है, लेजिंग इन डूइंग प्रैक्टिस, ये बहुत बड़ा टॉपिक है, लास्ट टॉपिक है। आप कई बार अपनी प्रॉब्लम्स को पहचानते हैं, उनकी प्रिपरेशन करते हैं, ऑनलाइन पढ़ते हैं, उनके बारे में समझते हैं, वीडियो ट्यूटोरियल्स देखते हैं, बट आप प्रैक्टिस नहीं कर सकते करते हैं। आप प्रैक्टिस नहीं करेंगे जब तक जब तक आप प्रैक्टिस नहीं कर रहे आप उस चीज़ को समझ नहीं पाएंगे। फॉर एग्जांपल, आपको लगता है कि बहुत आसान है किसी भी काम को करना, अगर आपने वीडियो देखा और किसी को देखा, एक्चुअली में भी आपने उसको देखा कि हाँ ऐसा प्रैक्टिकली में हम कर करके देख सकते हैं, जब तक आप खुद अपने हाथ से नहीं करेंगे जब तक आप खुद अपने हाथ से नहीं करेंगे, मैं आपको विश्वास दिला देता हूँ, आप कुछ भी नहीं सीख पाएंगे। जब आप उसको अपने हाथ से करना स्टार्ट करेंगे तो आपको रियलाइज होगा कि हाँ, मैं यहाँ यहाँ मिस्टेक्स करता हूँ। कई बार बच्चों को लगता है कि सर माई एस क्यू एल पढ़ा दिया, पाइथन पढ़ा दिया, सर हाँ हम कर लेंगे। जब वो कमांड लिखनी अपने प्रोग्राम कंप्यूटर में स्टार्ट करते हैं तो वो रियलाइज करते हैं कि उनकी सब सेमी कॉलन की भी मिस्टेक हो रही है, ब्रैकेट्स की मिस्टेक हो रही है, डबल इन्वर्टेड कॉमास की मिस्टेक हो रही है। तो छोटी छोटी ऐसी मिस्टेक्स बहुत बार करते हैं। तो डोंट डू इट कि आपने सीखा है, कॉपी में देखा था, बुक में सीखा था, टीचर ने बताया था, ट्यूटोरियल्स पे सीखा था, वीडियो देखा है, पर जब तक आप अपने खुद के हाथ से नहीं करेंगे तब तक आप खुद नहीं कर पाएंगे। तो ये सात मिस्टेक्स मैंने जो आपको बताई है, अगर आप भी एज ए बिगिनर कर रहे हैं तो प्लीज़ इम्प्रूव दीज, और जो इम्प्रूव करेंगे तो डेफिनेटली आप अपने अच्छे ब्राइट फ्यूचर की तरफ, तरफ मूव करेंगे। So thank you so much for watching this video and.